Hello everyone welcome back to my channel मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं फिर से आ गई हूँ एक नए वीडियो के साथ। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक solar system cake जो कि डार्क कलर और डार्क कलर के केक हमें किस तरह से बनाना है वो तो आप सबको पता ही है। डार्क कलर की केक हम कैसे बनाएँगे, जिन्होंने भी नहीं देखा है उस वीडियो को जाके चेक कर सकते हैं, जिनको नहीं पता उनको भी पता चल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो में हम बताने वाले हैं एक solar system cake जो कि गर्ल्स बॉयज़ दोनों के बर्थडे के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो solar system cake बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो टू टायर में हम इस केक को डेकोरेशन करेंगे। तो चलिए किस तरह से मैं बनाती हूँ सोलर सिस्टम के जो जितने भी एक्सेसरीज है तो देख लेते हैं वीडियो को। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो लोग भी नए आए हैं मेरे चैनल पे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और जिन्होंने कर दिया है पहले से सब्सक्राइब, उनको दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में।
तो बेसिकली हम फॉन्डेंट से टॉपर्स बनाएँगे मतलब जितने भी हमारे प्लेनेट वगैरह होंगे, वो सारे चीज़ें हम फॉन्डेंट से बनाएँगे। तो सबसे पहले येलो कलर का ले लेंगे, जिससे कि हमारा सन बनेगा, ठीक है? और इसको राउंड शेप करने के बाद थोड़ा सा हाफ़ कट कर लेंगे, ताकि ये पूरा राउंड ना दिखे, ठीक है? हाफ़ कट कर ले, कट करने के बाद वही वही जो हमारा येलो कलर का फॉन्डेंट था, उसको हम फ्लावर शेप में कट कर लेंगे। उसके बाद ना फ्लावर के जो हर एक जो क्या बोलते हैं इसको, पापड़ी जैसा है, उनको हम क्या करेंगे, ट्रायंगल शेप में आ, मतलब काट लेंगे, ताकि ये आ, थोड़ा सन के जो होते हैं वो हो जाए, उसका शेप आ जाए हमारा, ठीक है। क्योंकि मेरे पास वो काटर नहीं था फॉन्डेंट जिससे कि ट्रायंगल शेप में हर एक पपड़ी हमारा आए, तो मैंने एक फ्लावर वाला आ, कटर से कट करके उसके बाद उसको आ, कट कर दिया था ट्रायंगल शेप। इसके बाद हम ब्लू कलर का मतलब स्काई ब्लू, प्रॉपर ब्लू नहीं है, स्काई ब्लू कलर का फॉन्डेंट ले लिया है। उसके बाद हमने क्या किया है, पहले ग्रीन कलर से एक राउंड शेप बना लिया था। उसके बाद थोड़ा सा ब्लू कलर का फॉन्डेंट लेके उसको टेढ़ा मेढ़ा एक शेप दे के, मतलब जो हमारे अर्थ बनेगा ये, ठीक है, अर्थ का जो ग्रीन ब्लू का कॉम्बिनेशन होता है उसी का एक शेप दे दिया है मैंने। उसके बाद ब्राउन कलर का छोटा बड़ा छोटा बड़ा इस तरह से मतलब ले लेंगे और इसको हम गोल गोल बना लेंगे, एकदम प्रॉपर गोल बना लेंगे इसको। तो इस तरह से हम चार ब्राउन कलर का बनाएँगे।
और इसके बाद एक को हम क्या करेंगे, तीन को ऐसे ही छोड़ देंगे और जो चौथा नंबर रहेगा हमारा, उसका हमने पहले जैसे सन को हमने राउंड शेप करने के बाद हाफ़ कर लिया था, वैसे इसको भी हम हाफ़ कर लेंगे और एकदम प्रॉपर राउंड शेप में इसको रखेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर एक छोटा सा ब्राउन कलर का लेंगे, छोटा नहीं सॉरी, थोड़ा सा ये पहला वाला से बड़ा होगा। उसके बाद इसको भी हम सेम उसी प्रोसेस में करके बनाएँगे। इसके बाद हम ऐसे ही सारे प्लैनेट्स वगैरह के लिए हम सारा बना लेंगे, जितना है वो काउंट करके हम बनाएँगे। उसके बाद ब्लू कलर का बना लेंगे, तीन चार और राउंड शेप करके, ठीक है। इसके बाद ना ये दिख रहा है, अभी ये सही नहीं दिख रहा है। इसके सारा हो जाने के बाद इसको हम क्या करेंगे, कलर करेंगे। तो कलर से क्या होगा, एकदम ये थोड़ा और ब्राइट हो जाएगा और एकदम जो शेप है, मतलब शेप बोलने से जिस मतलब जो कलर है उसका जो मतलब एक तरफ लाइट एक तरफ डार्क, मतलब जगह जगह पे लाइट कलर, जगह जगह पे डार्क कलर, ऐसा हम करके शेड दे देंगे एक, तो हमारा जो प्लैनेट्स हैं वो अच्छे दिखेंगे। इसके बाद रेड कलर का हम एक ले लेंगे और इसको भी हाफ कट करके चारों तरफ से अच्छे से राउंड करेंगे। बहुत आसान है ये जो केक है हमारा solar system, बहुत ही आसान है बनाना। और एक ब्लैक कलर का हम लेंगे और इसको भी हाफ कट कर लेंगे। अभी क्या करेंगे, थोड़ा सा ग्रीन कलर लेंगे, इसको भी ऐसे राउंड करके छोड़ देंगे। बाद में इस सारे जो प्लैनेट्स हैं इनको शेड देंगे। अभी हमने कलर ले लिया है, उसके बाद ब्रश के हेल्प से कलर कर लेंगे। पहले तो मैंने ब्राउन कलर ले लिया है, जो कि एकदम मतलब ब्राउन कलर के ऊपर और ज़्यादा एकदम डार्क ब्राउन और ग्लॉसी दिखे थोड़ा सा। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। जैसे ही हमने इसको कलर किया वैसे ही ये सुंदर दिख रहा है। आप टेंशन ना लीजिए, ये थोड़ा ड्राई आउट होने के बाद ये एकदम अच्छा दिखेगा, हाथ में भी हमारा उतना ज़्यादा मतलब चिपकेगा ही नहीं, ठीक है। तो सारे चीज़ों को हम ड्राई कर लेंगे और ड्राई करने के बाद भी इसका ग्लॉसीनेस जाएगा नहीं, आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि ये जेल फूड कलर है।
तो सारे को हम पहले ब्राउन कलर कर लेंगे। किसी किसी प्लेनेट को हम थोड़ा सा लाइट करके ब्राउन करेंगे मतलब थोड़ा सा जस्ट टच करके सारे जगह पे अच्छे से आ, मतलब आ, कर देंगे, ठीक है, कलर। और कुछ कुछ प्लैनेट्स को हम थोड़ा सा अलग शेड देने के लिए डार्क कर देंगे, कहीं पे थोड़ा लाइट कर देंगे, इस तरह से हम कलर कर लेंगे। ये सारे प्लेनेट हमारा हो जाने के बाद हम क्या करेंगे, एक जो स्पेसशिप होता है उसको बनाना अभी तो रह गया है, उसको बनाएंगे। और एक प्लेनेट है जो कि रह गया है वो भी हम बनाएंगे। तो पहले इन सारे चीज़ों को कलर करके एक शेड दे के इनको हटा देते हैं। अभी मैंने इस पे क्या किया है, थोड़ा सा ब्लैक कलर लेके रेड एंड ब्लैक को मिक्स करके थोड़ा सा ज़्यादा डार्क दिखे इसलिए मैंने रेड एंड ब्लैक को मिक्स करके किया है। और ब्लैक के ऊपर क्या करेंगे, रेड कलर करेंगे। मैंने एक ही जो मैंने जिसमें से आप देख रहे हैं, मतलब कलर लेके एक ही चीज़ के, मतलब एक ही बर्तन से कलर लेके हम कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। साइड में मैंने कलर को अलग अलग थोड़ा सा दूर दूरी में मतलब कलर को डाल के फिर थोड़ा थोड़ा करके लेके मैं कर रही हूँ। तो अभी मैं इसमें एकदम जो रॉयल ब्लू कलर है हमारा, ब्लू कलर लेके जो स्काई कलर का बॉल बनाए थे हमने, उसको ब्लू कलर कर देंगे। कहीं पे लाइट करेंगे, कहीं पे डार्क करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से सारे हम कर देंगे। आपको अगर आप लोगों को fondant को कैसे स्टक करते हैं, क्या करते हैं, किस तरह से fondant से काम किया जाता है, कोई भी fondant से रिलेटेड कुछ भी सवाल करना हो या फिर कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है आपको काम करने में, अगर उस टॉपिक में आपको अलग से वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना मुझे मत भूलिएगा। मैं उस टॉपिक पे वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। अगर मुझे लगेगा कि हाँ इसमें बात करना चाहिए, इसमें थोड़ा बहुत मतलब डिस्कशन होना ज़रूरी है, इसमें अलग एक कंटेंट बनाना चाहिए तो मैं ज़रूर से उसमें कंटेंट बनाऊँगी। तो और मुझे भी हेल्प हो जाता है, आप जब कभी भी बोलते हैं कुछ कि हाँ इसमें प्रॉब्लम आ रहा है, इसमें प्रॉब्लम आ रहा है, इस तरह से हो रहा है, कुछ भी समस्या हो रहा है आपको तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे ना, इससे आपको ही नहीं, मुझे भी हेल्प हो जाएगा मतलब कंटेंट ढूँढने में कि किस टॉपिक में आप वीडियो बनाएँ। तो आप लोगों के लिए ही मैंने इसको बनाया है चैनल को तो आप लोग सबसे पहले होते हैं, है ना? तो आप लोगों की समस्या जो है उसको दूर करना ही मेरा काम है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलें। तो इसके बाद मैंने क्या किया है, इसको एक जो प्लानट है उसको बनाने के लिए तीन मैंने राउंड शेप का छोटा पहले बड़ा, उसके बाद थोड़ा सा मीडियम साइज़ का, थोड़ा सा और छोटा साइज़ के लग कट करके और मैंने सारे आप लोगों ने देखे ढक्कन से कट किया है, ठीक है? तो कोई भी चीज़ आपको नहीं हो रहा है तो डीआईवाई से आप लोग काम चला सकते हैं और बहुत सारे D Y D I Y के ऊपर मेरे चैनल पे वीडियो डाला हुआ है तो आप जाके वो सारे चेक कर सकते हैं या फिर कुछ चीज़ें ऐसे है जो कि मैंने अभी तक नहीं डाला है, अगर उसमें चाहिए तो आप उसमें भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं तो मैं कोशिश करूँगी वीडियो बनाने की उसमें। तो इस तरह से स्टार भी कट कर लेंगे। और ये केक ना जो जो भी बच्चे मतलब जो भी मतलब बच्चे हो या बड़े, जिनको भी प्लेनेट वगैरह solar system से मतलब रिलेटेड कुछ मतलब इस तरह की केक डेकोरेशन पसंद आ मतलब पसंद आता है तो बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए आप यूज़ कर सकते हैं इसे डेफिनेटली। और जिनको भी ये सारी चीज़ें पसंद है तो उनके बर्थडे के लिए आप ये वाला डिज़ाइन मतलब चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अभी बना लेते हैं हमारा स्पेसशिप। तो इस तरह से वाइट फॉन्डेंट से आगे की तरफ़ थोड़ा सा मोटा रखेंगे और पीछे की तरफ़ थोड़ा सा पतला रखेंगे और इसके ऊपर हम अभी क्या करेंगे, ट्रायंगल शेप में फॉन्डेंट को हम पतला पतला काट लेंगे, जिससे कि हमारा दोनों, दो तरफ़ के पंखे और ऊपर के पंखे पंखे जैसे ही है ना तो वो बनाएँगे हम। बहुत ही इजी है, इतना कोई मुश्किल भी नहीं है फॉन्डेंट से काम करना। एक बार आप थोड़ा से मतलब अच्छे से ध्यान से देखेंगे हर एक चीज़ को तो समझ में आ जाएगा। स्किप कर देंगे वीडियो को तो समझ में नहीं आएगा, है ना। ज़रूरी होता है कि अच्छे से चीज़ों को फॉलो करना कि किस तरह से बनाया जा रहा है, कौन सी टेक्निक को यूज़ करे जा रहा है, ये सारे चीज़ें आप अगर देखेंगे, अच्छे से फॉलो करेंगे ना तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा फॉन्डेंट से काम करने में।
ना ही आपको कोई भारी भरकम मतलब ज़्यादा पैसा डाल के फॉन्डेंट का कोर्स वगैरह लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। फ्री में ही आपको इतना कुछ सीखने को मिल जाएगा यूट्यूब से तो क्या ज़रूरत है फालतू में पैसा वेस्ट करने की, है ना? सारी चीज़ों को आप अच्छे से फॉलो कीजिए। हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन होता है तो अगर आप प्रॉब्लम बताएँगे तो ही ना सोल्यूशन मिलेगा। तो प्रॉब्लम को बताना मतलब आप लोगों की ज़िम्मेदारी बनती है कि हाँ आपको किसमें प्रॉब्लम आ रहा है तो उस टॉपिक में आपको सवाल करना तो चाहिए, तभी जाके हम आप लोगों के लिए कंटेंट ला पाएँगे, है ना? तो कोई भी कोर्स वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है? तो आप इस तरह से मतलब कोई भी समस्या होती है आपको fondant से काम करने में तो सवाल करिए, प्रॉब्लम का सॉल्व मैं ढूंढ के लाऊंगी आप लोगों के लिए, ठीक है ना? हर एक चीज़ के बारे में आपको बताऊंगी, आपको कोई भी प्रॉब्लम आएगा ही नहीं और आपका काम भी अच्छे से आपको सीखने में आ जाएगा। मतलब क्या बोलते हैं, आप अच्छे से काम सीख जाएंगे fondant का। तो अभी हम क्या करेंगे, मैंने टू टायर लेयर का एक केक ले लिया है, आप चाहे तो बस एक ही लेयर का केक के ऊपर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर हम क्या करेंगे, लाइन लाइन जो रहता है हमारा वो लाइन लाइन बना लिया है, वो भी fondant से बना लिया है, आप चाहे तो व्हिप्ड क्रीम से भी बना सकते हैं। उसके बाद सारे एक्सेसरीज मतलब जो हमारे प्लेनेट वगैरह हमने बनाए थे, ये सारे चीज़ें हम स्टक कर देंगे केक के ऊपर लाइन बाय लाइन, ठीक है। इस तरह से टूथपिक से आप मतलब प्लेनेट में सारे fondant topper को आप स्टक करके उसके बाद केक के ऊपर स्टक कीजिए। स्टकिंग प्रॉब्लम से रिलेटेड भी आपको अगर कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो सवाल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सारे ऊपर का हमारा हो गया है रेडी, और साइड में भी हम बना लगाएंगे ये सारे कुछ कुछ जो प्लैनेट्स रह गया है, कुछ ऊपर में लगाएंगे, कुछ साइड में लगाएंगे। तो उससे पहले हम स्टार वगैरह को आ, मतलब डिज़ाइन के हिसाब से लगा लेते हैं, जितने भी हमने स्टार काट किए थे। मैं वीडियो को कट करके कर रही हूँ ताकि आप लोगों को तो समझ में आ ही गया होगा कि स्टार इस तरह से लगाना है। बस आ, सारी चीज़ें स्टक करके हल्के हाथों से लगाना है, लगा देने से ही हमारा कम बन जाएगा और कुछ भी मतलब इसमें कोई टूथपिक वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है।
तो बचे हुए और जो हमारे स्टार थे, सारे थोड़ा बहुत इधर उधर लगा देंगे। और एक टिप मैं आपको बताती हूँ, जहाँ भी आपको काम करते टाइम मतलब फॉन्डेंट के जो टॉपर्स वगैरह है लगाते टाइम या फिर डिज़ाइन के टाइम, आपसे कहीं भी केक के आसपास बिगड़ जाता है हाथ से नाखून मतलब जो टच होने के कारण अगर ख़राब हो जाता है कहीं भी तो उस जगह पे ना आप ये सारे जो स्टार है, स्टार को उस जगह पे स्टक कर देंगे ना तो आपका जो मतलब बिगड़ा हुआ जो साइड है वो ढक जाएगा और अब मतलब क्लाइंट मतलब कुछ समझ में ही नहीं आएगा, देखने में भी कोई ख़राब नहीं लगेगा, आपको समझ में नहीं आएगा कि हाँ यहाँ पे बिगड़ा हुआ था तो उससे ढक जाएगा। ये एक बेस्ट टिप है। तो सारे साइड वाले में हम लगा देंगे इस तरह से। तो सब लग गया है हमारा और थोड़ा सा स्पेसशिप के ऊपर काम बाकी था तो व्हिप क्रीम से मैं तीन लाइन बना दूँगी, फॉन्डेंट से भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारा केक है वो बिल्कुल रेडी हो गया। कितना ऑसम लग रहा है देखने में, आप देख सकते हैं। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।